Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम constipation कब्ज से तुरंत ही छुटकारा दिलाने वाली एक दवा के बारे में जानेंगे, जिसका प्रयोग नवजात शिशु से बुजुर्ग व्यक्ति सभी में लिया जा सकता है और बच्चों में तो बहुत ही अच्छी दवा है, किसी प्रकार का नुकसान भी नहीं करती। इस दवा का नाम है Glycerin suppositories. यह नाम तो सुना हुआ लग रहा है, लेकिन इसका प्रयोग कब लेते हैं, किस प्रकार की कब्ज में इसका प्रयोग लिया जाता है, किस तरह से इसको देना होता है, साथ ही क्या इसको घर पे प्रयोग ले सकते हैं, यह बात और इसके अलावा के अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। यह एक प्रकार की दवा की प्रिपरेशन है जिसे रेक्टम यूज गुदा द्वार में इंसर्ट करने के लिए बनाया गया है। यह शेप में कुछ इस तरह की होती है जो आगे से पतली तथा पीछे से मोटी होती है, जिससे कि रेक्टम में आसानी से इसे इंसर्ट किया जा सके। यह सपोजिटरी अलग-अलग दवाओं की बनी हो सकती है। यहाँ पे हम Glycerin suppository के बारे में जान रहे हैं। अगर इसकी स्ट्रेंथ की बात की जाए तो यह एक ग्राम, डेढ़ ग्राम तथा दो ग्राम की अलग-अलग पैकेजिंग में आती है। जो एक ग्राम तथा डेढ़ ग्राम की है ये छोटे बच्चे तथा बड़े बच्चों में प्रयोग ली जाती है तथा जो दो ग्राम की सपोजिटरी है इसे एडल्ट में प्रयोग लिया जाता है। अगर इसके यूजेस की बात की जाए तो इसका यूज मुख्य रूप से ओकेशनल constipation को ठीक करने के लिए लिया जाता है। ओकेशनल constipation का मतलब है कि व्यक्ति को रेगुलर constipation नहीं रह रहा है, किसी कारणवश उससे constipation हो गया और वो उस constipation के कारण वो बोल पास नहीं कर पा रहा है, और यह समस्या ज़्यादातर नवजात शिशु में या बच्चों में होती है। तो जब यह समस्या होती है Glycerin suppository देकर तुरंत ही दस से बीस मिनट में उसकी constipation को तोड़ दिया जाता है। साथ ही कोई व्यक्ति है जो constipation की दवा ले रहा है लेकिन उसका constipation नहीं टूटा हो तो उस constipation को ठीक करने के लिए यह दवा दी जाती है। किसी बच्चे की अगर लार्ज इंटेस्टाइन की जांच करनी हो तो उस जांच से पहले भी डॉक्टर के द्वारा ये सपोजिटरी लगाने की सलाह दी जाती है, जिससे कि उसकी इंटेस्टाइन खाली हो सके और आसानी से जांच की जा सके। कोई व्यक्ति है जो constipation को ठीक करने की पीने की दवा नहीं ले पा रहा हो, कोई टेबलेट नहीं खा पा रहा हो, तो उसे ये Glycerin की सपोजिटरी लगाकर उसके constipation से निजात दिलाई जाती है। ओवरऑल किसी व्यक्ति को constipation हो रहा हो, वो किस ठीक नहीं हो रहा हो, ज़्यादा परेशान कर रहा हो, तो उस समय Glycerin suppository डॉक्टर द्वारा दी जाती है। यह किस तरह से कार्य करती इसको भी हम जान लेते हैं, बाद में इसको किस तरह से लगाया जाता है उसको जानेंगे। जब भी ये Glycerin suppository मरीज को लगाई जाती है, उसके रेक्टम में गुदा द्वार में इंसर्ट की जाती है, तो इंसर्ट करने के बाद यह इंटेस्टाइन में पानी को खींचता है, मतलब इंटेस्टाइन की दीवारों से पानी खींचकर इंटेस्टाइन में इकट्ठा करता है, जिससे कि जो स्टूल है, जो बोवल है, वो सॉफ्ट हो जाता है, थोड़ी लिक्विडिटी उसमें हो जाती है और अगले दस से पंद्रह मिनट में वो तुरंत ही बॉडी के बाहर निकल जाता है।
और यह जब सपोजिटरी लगाई जाती है तो इंटेस्टाइन की जो दीवार पर जमी हुई बॉल होता है उसको भी हटा देता है। इस तरह से यह कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने का कार्य करता है। किस तरह से इसको दिया जाता है उसको हम यहाँ पे जान लेते हैं। कोई बच्चा हो या बड़ा हो, किसी को भी ये सपोजिटरी लगानी हो, उसको सबसे पहले पीठ के सहारे ज़मीन पे लेटाना होता है, बिस्तर पे लेटाना होता है। उसके बाद में उसके जो घुटने हैं उनको चेस्ट की तरफ, छाती की तरफ मोड़ा जाता है और रेक्टम में जो इस सपोजिटरी का पतला वाला हिस्सा है इसको आगे रखकर धकेला जाता है। जब यह धकेल दी जाती है तो उसके बाद में 10 से 15 मिनट तक उसी सिचुएशन में वहाँ वो बेड पे या ज़मीन पे लेटे रहे और जब उनको रेक्टम में प्रेशर महसूस हो तो वह टॉयलेट में जा सकते हैं। इस तरह से इसका यूज़ लिया जाता है और इसका सपोजिटरी का प्रयोग रेगुलर कभी नहीं लिया जाता है। ओकेशनली जब आवश्यकता हो या सिंगल बार इसकी आवश्यकता हो तो उस समय इसका प्रयोग लिया जा सकता है। बच्चों में बहुत ही सेफ है। यदि कोई बच्चा है जिसको कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो उसके लगाई जाए तो तुरंत उसको फ़ायदा हो जाएगा। अब Glycerin की सपोजिटरी है, बच्चों में भी दी जा सकती है, बुजुर्गों में दी जा सकती है, लेकिन इसके भी कुछ साइड इफेक्ट है, वह क्या है उसको भी जान लेते हैं। जो इसकी कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को पेट में मरोड़ हो सकते हैं, पेट दर्द हो सकता है, एनएस पर कुछ इरिटेशन लग सकता है, इंटेस्टाइन में हल्की जलन हो सकती है। इस तरह की समस्याएं होती है। अगर ये हल्की फुल्की होती है तो कोई प्रकार की समस्या नहीं है, लेकिन ये सीवियर स्थिति में लगे तो अपने डॉक्टर से मिले जैसे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो दोस्तों यह पूरा वीडियो था Glycerin Suppository के बारे में, जो बच्चों के लिए कॉन्स्टिपेशन को तोड़ने के लिए बहुत ही अच्छी है। चाहे नवजात शिशु हो, दो चार वर्ष का बच्चा हो या दस वर्ष का बच्चा हो, सभी में इसको दिया जा सकता है। इवन बुजुर्गों में भी इसे दिया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और नई दवा की जानकारी आपको इस वीडियो में मिली होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नई टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।